तो hello guys, welcome to our new blog. तो अभी बजे हैं शाम के पाँच और नक्शु और मैं जा रहे हैं बाहर। हम कहाँ जा रहे हैं बाहर? हम दोनों ने प्रोग्राम बनाया है गार्डन जाने का, क्योंकि नक्शु मुझे काफ़ी दिन से कह रहा था, उसकी एग्ज़ाम की वजह से मैं उसे नहीं ले जा रही थी गाइस। वैसे एग्ज़ाम तो अभी भी चल रही है, लेकिन अभी नक्शु बहुत ज़्यादा कह रहा है, तो आज मैंने डिसाइड किया चलो आज मेरे पास टाइम भी है तो मैं उसे लेके जाती हूँ गार्डन। और संदीप भी अभी घर पे ही हैं, उन्हें कोई काम है अपना तो वो हमारे साथ नहीं आ रहे और हम दोनों होकर रेडी नीचे आए। ये संदीप गैलरी में हमें बाय करने के लिए आए। देखिए ये रहे संदीप ऊपर खड़े हैं और नक्शु और मैं हो गए रेडी और हम दोनों चले आज गार्डन। चलिए आज नक्श को गार्डन घुमाने का प्रोग्राम बनाया हमने, तो नक्श को गार्डन लेके गई। गार्डन मेरे घर से थोड़ा दूर था गाइस, घर के पास में भी है लेकिन वहाँ नक्शु को अच्छा नहीं लगता गार्डन, तो हम दूसरी गार्डन में लेके गई, थोड़ा मेरे घर से दूर है वो वाला। तो हम लोग ये गार्डन में एंटर हो गए। गार्डन में एंटर होते ही यहाँ देखिए पास में चल रहे थे भजन, यहाँ पे बहुत सारी भीड़ थी, सब लोग भजन कर रहे थे और नक्शु और मैं अंदर आ गए। और नक्शु तो बाप रे आते ही यहाँ लटकने लगा, वहाँ लटकने लगा, कभी यहाँ चल रहा था कभी वहाँ चल रहा था। तो ये पता नहीं एक सीढ़ी दिखी नक्श को, ये ऊपर क्या है, तो नक्शु तो यहाँ पे चढ़ गया। चढ़ तो गया नक्शु, लेकिन ये समझ में नहीं रहा था कि इसके आगे करना क्या है उसे और वो उसे उतरना कैसे, तो वो अंदर चला गया। मैंने उसे कहा तुम फंस नहीं जाओ अंदर जाके, लेकिन वो कहाँ सुनता है। वो चला तो गया अंदर, लेकिन वो ऐसे ही फंस गया अंदर। तो वो वापस नक्शु नहीं बाहर निकल पा रहा था, नहीं आगे जा रहा था। तो जैसे तैसे करके नक्शु तो आ गया बाहर। देखिए वो पीछे आ गया वापस, नीचे उतर गया। नक्शु को नहीं समझ में आया कि इसमें आगे करना क्या है। फिर वहाँ सामने वापस नेट पे चढ़ गया। मेरे नक्शु है ना गाइस, कहीं भी चढ़ जाता है, सीधा सीधा चढ़ना आता है उसे, लेकिन उसे वापस पीछे बैक करना नहीं आता, हमेशा ऊपर जाके फंस जाता है। देखिए यहाँ से भी वो आधे में ही वापस नीचे आ गया, उसे नहीं समझ में आया कि मैं ऊपर जाके क्या करूं, तो नक्शु वापस आ गया। फिर यहाँ पे नक्शु, ये क्या है, ये ट्रेडमिल है, ये देसी ट्रेडमिल है गाइस। इस गार्डन में ना बच्चों के खेलने की चीज़ें तो थी, लेकिन बड़ों के एक्सरसाइज की भी चीज़ें थी। तो मैं क्यों पीछे हटी, मुझे भी थोड़ा फिटनेस का ध्यान आ गया अपना। तो चलिए मैं भी चढ़ गई इस ट्रेडमिल पे और मैं भी ट्रेडमिल चलाने लगी। ज़्यादा देर तो नहीं चलाया मैंने, थोड़ी देर ही चलाया। फिर मैं तो चढ़ गई तो, लेकिन यहाँ से तो मैं उतर नहीं पा रही थी, नीचे जो था वो बहुत हिल रहा था। फिर जैसे तैसे पकड़ के हाथ में भी नीचे उतरी। उतरने के बाद नक्शु मेरा गया वापस ये सीढ़ी पे चढ़ने, और ये सीधी सीधी सीढ़ी पे फिर से चढ़ गया। और मैंने उसे कहा मेरे बच्चे तू क्यों चढ़ रहा है सब जगह ऊपर, तो वो कहाँ सुनता है मेरी। लेकिन फिर से वहाँ चढ़ने के बाद नक्शु मुझे कहने लगा मम्मी अब मैं नीचे कैसे उतरूँ। देखिए वो फंस गया वापस फिर से। <laughs> नक्शु तो नक्शु है। फिर अभी वो वापस नीचे उतरा उतरने के बाद नक्शु यहाँ पे आया ये चकदोल पे। ये चकदोल पे चढ़ गया, मैंने उसे कहा चलो मैं चलाती हूँ, लेकिन ये चकदोल गाइस बहुत पुराना था तो ये तो भाई घूम ही नहीं रहा था। इसमें, इस चकदोल में ऑयलिंग की ज़रूरत है, इसे ऑयल डालेंगे तो ये फ्री होगा। ये बहुत पुराना था। फिर नक्शु आ गया यहाँ पे झूले पे बैठने। तो ये जैसे झूले पे बैठा तो ये पास में जो भैया थे, नक्शु को देख के वो तो उठ गए। उन्हें नक्शु को देख के शर्म आ गई कि भाई ये बच्चों के झूले पे मैं क्या कर रहा हूँ। तो वो तो बेचारे चले गए वहाँ से नक्शु। और नक्शु मुझे कहने लगा, मम्मी, आप आओ यहाँ पे मेरे झूले को फास्ट से धक्का मारो, फास्ट चलाओ झूले को। लेकिन ये झूला भी गाइस पुराना है तो मैं जितना भी फास्ट मार रही थी नक्शु को, चला रही थी झूला, ये झूला आगे जा ही नहीं रहा था, आगे जा ही नहीं रहा था। और नक्शु मुझे बार बार बोले, मम्मी और तेज और तेज। लेकिन ये झूला जो है, झूला भी बहुत पुराना है तो जा जा ही नहीं रहा था आगे। और नक्शु मुझे कहे, मम्मी और तेज मारो। फिर नक्शु उतर गया गाइस नीचे। फिर मुझे लगा आजू बाजू में कोई नहीं है तो चलो थोड़ी देर मैं भी झूला एंजॉय कर लेती हूँ। तो गाइस मैं भी थोड़ी देर के लिए बैठ गई झूले पे और नक्शु और मैंने साथ में झूले खाए। थोड़ी देर झूला खाने के बाद अच्छा लग रहा था, पास में कोई नहीं था तो थोड़ी देर के लिए मैं भी बैठ गई झूले पे और नक्शु और मैंने झूला एंजॉय किया। फिर नक्शु तो उतर गया झूले से और मैं भी उतर गई गाइस। फिर यहाँ पे पास में हमारी ये बच्ची थी, ये पता नहीं क्या करतब कर रही थी, कभी यहाँ लटक रही थी, कभी वहाँ लटक रही थी और मेरा नक्शु वहाँ पे फिर से नेट पे फंस गया ऊपर। और फिर नक्शु उतरा वहाँ से और ये लड़की यहाँ पे रोलर पे, ये पता नहीं रोलर क्या चीज़ थी, ये लड़की तो ऐसे चला रही थी। मुझे लगता है कि गाइस ये रोज़ आती होगी गार्डन में, इसीलिए इसे इतनी प्रैक्टिस थी। इस पे चढ़ने के बाद तो ये बहुत फास्ट रोलर चला रही थी। और नक्शु भी कहाँ पीछे हटने वाला है, उसने कहा मम्मी मुझे भी चलाना है, तो नक्शु भी चढ़ गया इस रोलर पे। लेकिन नक्शु चढ़ा एक बार, उसका हाथ ही नहीं जा रहा था वहाँ पे, नक्शु का हाथ नहीं पहुँच रहा था ऊपर। वो जैसे तैसे चढ़ा, चढ़ने के बाद नक्शु एक बार गिर गया। नक्शु ने फिर से कोशिश की चढ़ने की, तो ये बच्ची आके नक्शु को दिखाने लगी कि देखो मैं तुम्हें दिखाती हूँ ये कैसे कल चलाते हैं। तो ये तो देखिए कैसे फास्ट चला रही है, बहुत फास्ट चला रही थी ये। तो नक्शु ने कहा चलो अब मैं चलाता हूँ। तो इस लड़की ने उसकी की हेल्प, नक्शु के हाथ पकड़ के वो उसकी हेल्प करने लगी उसे चढ़ाने में। तो नक्शु चढ़ तो गया ऊपर, लेकिन दो सेकंड भी रुक नहीं पाया वहाँ पे। नक्शु यहाँ वहाँ हिलते डुलते हुए बीच में आके बैठ गया। ये देखिए <laughs> नक्शु बीच में आके बैठ गया और नक्शु बीच में झूले खाने लग गया, यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ। फिर नक्शु उतर गया नीचे और ले लिए अपने शूज़। शूज़ पहनने के बाद नक्शु और मैं गए पास के गार्डन में। गार्डन मतलब उसकी, उसी गार्डन का दूसरा पार्ट था जहाँ घास वगैरह थी, तो हम लोग थोड़ी देर वहाँ बैठने के लिए चले गए। फिर हम लोग घर से लेके गए थे बॉल नक्शु के लिए खेलने के लिए। तो नक्शु और मैं खेल रहे थे बॉल से कैच कैच। ये थोड़ी देर नक्शु और मैंने कैच कैच बॉल खेला। भाई हमारा नक्शु तो थकता नहीं है, लेकिन नक्शु की मम्मी तो थक जाती है गाइस। ये कभी बॉल यहाँ फेंक रहा था, कभी वहाँ फेंक रहा था, तो मुझे तो बार बार उठाना पड़ रहा था नीचे से बॉल। फिर यहाँ पे थोड़ी देर खेलने के बाद मैंने कहा उसे थोड़ी देर अब तुम रेस्ट करो, चलो पानी वानी पी लो भैया। तो नक्शु और मैं बैठे थोड़ी देर पानी वानी पीने के लिए, क्योंकि नक्शु तो मेरा बैठता नहीं है, उसे बिठाना पड़ता है। उसे खेलने में जब वो खेलता है तो उसे खाना भी नहीं चाहिए, उसे पानी भी नहीं चाहिए, उसे उसका कुछ पता नहीं चलता। तो फिर वहाँ पे हम लोग बैठे थोड़ी देर। तो जहाँ मैं बैठी थी ना गाइस, मेरे पीछे यहाँ तुलसी के पौधे थे, देखिए आप। तो मैंने वहाँ क्या देखा कि यहाँ पे पान मसाले की थूक पड़ी हुई थी। तो जो लोग खाते हो प्लीज़ आप इतना तो ध्यान दीजिए कि आप लोग कहाँ थूक रहे हैं। वैसे तो गार्डन में कभी थूकना ही नहीं चाहिए, वहाँ बच्चे सब खेलते हैं, लेकिन अगर आप थूकते हो तो देखो तो सही आप कहाँ थूक रहे हो। ये तुलसी है, तुलसी वही जिसकी हम पूजा करते हैं, और आप लोग इस पर थूक रहे हो। फिर नक्शु यहाँ पे आ गया, ये अपना नक्शु पुशअप करते हुए, देखिए उसका फेस तो देखिए जैसे बहुत एक्सरसाइज नहीं कर रहा है। आ हा हा, ये पुशअप मारते हुए नक्शु। नक्शु मेरा जब तक पूरा नहीं थकता ना तब तक वो सब कुछ ट्राई करता है। उसने मुझे कहा मम्मी आप भी ट्राई करो, तो मैं भी बैठ गई भैया यहाँ पे पुशअप मारने के लिए। और मैं तो ज़्यादा नहीं मार पाई, थोड़े से पुशअप मारने के बाद मैं तो थक गई भैया और मैं तो नीचे उतर गई। और यहाँ पे मुझे एक चीज़ दिखी, ये क्या था, ये देखिए, ये मुझे समझ में नहीं आया कि ये है क्या। ये राइट भी घूम रहा था और ये लेफ्ट भी घूम रहा था। तो आप लोगों को अगर पता है तो कमेंट्स में मुझे बताना कि ये क्या चीज़ है, इससे क्या करते हैं। और यहाँ पे देखिए मैं गोल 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 घूमती हुई, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मैं किस पे बैठी हूँ जो गोल गोल घूम रही हूँ। नक्शु तो यहाँ पे है नहीं, तो नक्शु की मम्मी क्या कर रही है, ये गोल गोल कैसे घूम रही है, अभी आपको पता चलेगा थोड़ी देर में कि ये क्या चीज़ है जिसमें मैं बैठी थी। मैं बैठ तो गई लेकिन मुझे तो आ रही थी उल्टी, उल्टी के साथ साथ मुझे आ रही थी चक्कर, क्योंकि मैं ऐसा कुछ ट्राई नहीं करती, पहली बार ही ट्राई किया मैंने। तो देखिए फिर उसके ऊपर बैठा नक्श। तो गाइस <laughs> ये ये चीज़ थी, ये पता नहीं गोल घूमने वाली कोई चेयर थी जिसपे ऐसे थोड़ा सा घूमो, बैठ के घुमाओ तो ये तो बाबा गोल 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 घूमी जा रही थी, घूमी जा रही थी। और यहाँ हमारे पास में एक लड़की आके खड़ी हो गई। मेरा कैमरा चल रहा था तो कैमरा के सामने आके वो डांस करने लगी, उसे अच्छा लग रहा था, तो मैंने भी थोड़ी देर उसके सामने कैमरा रखा और वो डांस करने लगी। देखिए कैसे नाच रही है। तो मैंने कैमरा उसके सामने ही रखा और यहाँ पे नक्शु झूले खाता हुआ। थोड़ी देर के बाद वो अभी भी डांस कर रही थी, मुझे लगा ऐसे कुछ चाहिए तो मैंने उसे थोड़े पैसे दिए। पैसे देने के बाद गाइस वो तो खुश हो गई और वो ज़्यादा डांस करने लगी। देखिए वो खुश हो गई और डांस करने लगी। यहाँ पे नक्शु ये सामने झूले खा रहा है और ये लड़की ज़्यादा डांस करने लगी, बहुत खुश हो गई। फिर यहाँ पे नक्शु तो वापस मेरा आ गया यह रोलर पे और नक्शु को ये चलाना ही था।
साम दाम धन भेद, नक्श को ये चलाना ही था। नक्श ने कहा, मम्मी, ये एक बार फिर से मैं ट्राई करूँगा। तो देखिए जाते जाते घर पे इससे पहले वो फिर से इस पे चढ़ गया। चढ़ने के बाद फिर से चढ़ा, फिर से गिरा, फिर से चढ़ा। लेकिन यहाँ पे नक्शु ने अभी दोनों हाथ पकड़ लिए और चलाने की कोशिश की, लेकिन नक्शु मेरा फिर से गिर गया और यहाँ वहाँ डोलने लगा। देखिए, मैंने उसे कहा, बेटा, अभी तुम्हें लग गए, इससे पहले तुम अभी नीचे उतर जाओ। मैंने सोचा ये आखिर चीज़ क्या है, तो फिर मैं भी ट्राई करने के लिए चढ़ गई गाइस। तो चढ़ी, ये देखिए, मैं तो यहाँ वहाँ चढ़ने के बाद सीधा बीच में आके ही बैठ गई और मैं तो हंसने लगी अपने आप पे ही। मुझे तो हंसी आ रही थी कि मैं ये क्या कर रही हूँ। <laughs> देखिए बापा, मैं तो गिरते गिरते बची। अगर यहाँ से मैं गिरती ना तो मेरा पाँव तो ज़रूर टूटता, फिर मुझे घर पे कौन लेके जाता। <laughs> तो फिर नक्शु और मैं वहाँ से उत निकले और रात हो गई थी गाइस। मैंने नक्शु को कहा, और देखिए नक्शु मेरा कहाँ रुकने वाला, वो अपने पाँवों से नहीं तो हाथों से चलाने लगा। नक्शु मेरे हाथ पाँव पूरे जब तक थकते नहीं है ना, वो रुकता नहीं है। और चलिए घर पे जाने का टाइम हो गया था, अंधेरा हो रहा था, तो नक्शु और मैं निकले घर से। और नक्शु ने मुझे कहा, मम्मी मुझे खानी है आइसक्रीम। तो मैंने कहा चलो भाई तुम्हें खिला देते हैं आइसक्रीम। यहाँ पास में तो कोई दुकान दिख नहीं रही थी, तो हम लोग निकले वहाँ से। और चलिए मैंने कहा आइसक्रीम पार्लर कहाँ है देखते हैं। तो पास में ही था, ज़्यादा दूर नहीं था, उस गार्डन के पास में ही अमूल का आइसक्रीम पार्लर था। तो हम लोग वहाँ पे गए। नक्शु नक्शु ने ली आइसक्रीम। नक्शु ने कहा मम्मी आप भी खाओ। तो नक्शु और मैंने ली कुल्फ़ी, हम दोनों ने आइसक्रीम खाई। यहाँ पे बैठे बैठ के आइसक्रीम एंजॉय की। और मेरा नक्शु आइसक्रीम खाते खाते देखिए, खाता कम है गिराता ज़्यादा है। नक्शु ने आइसक्रीम अपनी फिनिश की, उसका मुंह देखिए पूरा आइसक्रीम से। और मुझे थोड़ा मार्केट में भी काम था, अदरक खीरा सब्जी वगैरह लेनी थी, तो मैं यहाँ पे रहने के लिए रुकी। और देखिए यहाँ पे मैंने अदरक लिया, खीरा लिया और फ्रूट्स वगैरह मुझे लेने थे, तो मैंने लिए फ्रूट्स वगैरह ले लिए। उसके बाद हम हम लोग आ गए घर पे। घर पे आने के बाद तो गाइस मुझे तो खाना भी बनाना था और नक्शु को पढ़ाई भी करनी थी, तो नक्शु तो आते ही यहाँ पे पढ़ने बैठ गया और उसके पापा भी आ गए थे घर पे। और मैं आ गई अपना किचन में खाना बनाने। अब मैं सोच रही थी अब मैं खाने में क्या बनाऊँ, तो वेजिस तो मैं लेके ही आई थी, तो मैंने सोचा चलो आटे का चिल्ला बना देती हूँ सब वेजिस डाल के। तो मैंने यहाँ पे तैयारी कर दी आटे का चिल्ला बनाने की। देखिए ये आपको लाल लाल लग रहा होगा ज़्यादा, ऐसा लगता होगा कि मैंने मिर्ची ज़्यादा डाली है। नहीं गाइस, मैंने मिर्ची नहीं डाली।
मैंने इसमें बीट रूट डाला है तो उसकी वजह से ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही डाला, उसकी वजह से ये ज़्यादा लाल दिख रहा था। और यहाँ पे ये दोनों बाप बेटे खा रहे हैं खाना, चिल्ला एंजॉय करते हुए, टीवी देखते हुए। फिर नक्शु वापस चला गया अपनी पढ़ाई करने और मैंने भी ले लिया अपना खाना खाना वाना खा लिया। और नक्शु और मैं यहाँ पे आए ब्लॉग को एंड करने के लिए। तो I hope guys आपको हमारा ये ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स कीजिए और गाइस सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।